सरस्वती चंद्र। पिछली कड़ी में आपने सुना लक्ष्मी नंदन सरस्वती चंद्र के वियोग में दुखी रहता है। लक्ष्मी नंदन सरस्वती चंद्र का पता लगाने के लिए पुलिस रिपोर्ट लिखा देता है। अलग किशोरी के कमरे में जमाल नाम का गुंडा घुसाता है। नवीन चंद्र अलग की उस गुंडे से रक्षा करता है, लेकिन जमाल उसे घायल करके भाग जाता है। बुद्धिधन नवीन चंद्र को वहीं रुकने को कहता है। नवीन चंद्र मान जाता है। बुद्धिधन नवीन चंद्र को कहता है कि दरबार में उलटफेर होने वाली है, अगर उसे कुछ हो जाए तो वो उसके परिवार की रक्षा करे। नवीन चंद्र उसे ऐसा करने का वचन देता है। एक दिन नवीन चंद्र को पता चलता है कि कुमुद का पति प्रमाद धन एक गणिका के पास आता है, तो नवीन चंद्र को इस बात का दुख होता है। एक दिन कुमुद नवीन चंद्र से उसका असली परिचय पूछती है। नवीन चंद्र उसे कुछ नहीं बताता। तो आइए सुनते हैं इससे आगे धारावाहिक सरस्वती चंद्र की आठवीं कड़ी में।
अरे तुम इस समय मेरे कमरे में?
हाँ, मैं इस समय मैं मैं आपसे कुछ जानना चाहती हूँ, इसलिए दोबारा यहाँ आई हूँ।
बताओ, क्या जानना चाहती हो?
पहले वादा कीजिए आप सच बोलेंगे।
मैं वादा करता हूँ।
तो सच सच बताइए, आपका असली नाम सरस्वती चंद्र है ना?
हाँ?
बंबई के रहने वाले हैं ना आप?
मैं पहले भी कह चुका हूँ, ये तुम्हारा भ्रम है। मेरा नाम नवीन चंद्र ही है।
मैं नहीं मान सकती, आप झूठ बोल रहे हैं।
भला मैं क्यों झूठ बोलूँगा?
आपकी पहचान छिपी रहेगी।
तुम किसी सरस्वती चंद्र के विषय में इतना सब कुछ कैसे जानती हो?
ये तो मुझसे अधिक आप जानते हैं। क्या आपका विवाह रत्नपुरी के मंत्री विद्या चतुर की बड़ी लड़की कुमुद सुंदरी से निश्चित नहीं हुआ था?
जान पड़ता है कि वो लड़की तुम हो।
हाँ, मैं ही हूँ वो अभागी। ये भी निश्चित है कि आप ही हैं सरस्वती चंद्र, जिसने विवाह से पहले ही मुझे ठुकरा दिया था।
इतना बड़ा दावा तुम किस आधार पर कर रही हो?
आपके मित्र चंद्रकांत का आपके नाम आया पत्र कल आपकी जेब से गिर गया था। उसी पत्र ने आपका असली परिचय दिया।
ओह, अब समझा मैं।
क्या आप भी यही कहेंगे कि आप सरस्वती चंद्र नहीं हैं?
कुमुद, तुमसे छिपाने लायक अब रहा ही क्या है? सब कुछ तो जान लिया है तुमने। हाँ, एक विनती है मेरी।
विनती? कैसी विनती?
देखो, किसी के सामने मेरा रहस्य मत खोलना, नहीं तो मैं संकट में पड़ जाऊंगा। बोलो, कर सकोगी मेरे लिए इतना?
जरूर करूंगी, किंतु जिस तरह मैंने जान लिया, कल को उसी तरह कोई और भी जान सकता है। तब आप क्या करेंगे? वैसे भी आपका मित्र चंद्रकांत आपकी खोज में यहां आ रहा है, तब ये रहस्य रहस्य नहीं रह जाएगा।
तुम्हारा कहना ठीक है, लेकिन इस स्थिति से बचने का उपाय भी खोज लिया है मैंने।
आप पढ़े लिखे विद्वान हैं, किसी भी संकट का उपाय खोज लेना आपके लिए सहज है, किंतु आपके यहाँ आने से मैं धर्म संकट में पड़ गई हूँ।
ये तुम क्या कह रही हो कुमुद? मेरी वजह से तुम धर्म संकट में पड़ गई हो?
हाँ, आपके यहाँ रहने से मेरा ध्यान बार-बार आपकी ओर चला जाता है।
कुमुद,
पर पुरुष पर ध्यान लगाना क्या एक पतिव्रता के लिए उचित है?
कुमुद, मेरी वजह से तुम्हें कष्ट सहना पड़ रहा है, इसके लिए मैं दोषी हूं। हो सके तो मुझे क्षमा कर देना।
किन किन दोषों के लिए क्षमा मांगोगे? एक अबला एक विद्वान को क्षमा करने का पाप कर भी कैसे सकती है?
मुझसा अधर्मी इस दुनिया में दूसरा कोई नहीं होगा। सचमुच यहां आकर मुझसे भारी अपराध हुआ है। इस अपराध का दंड तो मुझे भोगना ही होगा।
अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ है जिसके लिए हमें अपमान का बोध हो, किंतु किंतु ये स्थिति अधिक समय तक तो रह नहीं सकती।
तुम ही बताओ, अब मुझे क्या करना चाहिए?
अगर मुझे सुखी देखना चाहते हो तो मेरी विनती मान लो और सदा सदा के लिए यहां से चले जाओ।
कहो कुमुद।
अब यही एकमात्र रास्ता बचा है।
ठीक है कुमुद, तुम्हारे सुख के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं। तुम चिंता ना करो। कल सुबह मैं हमेशा के लिए स्वर्ण नगरी को छोड़ दूंगा। छोड़ दूंगा मैं, चला जाऊंगा यहां से, चला जाऊंगा।
ये आप क्या कह रहे हैं? विद्या चतुर सरस्वती चंद्र को ही दोषी समझते हैं, लेकिन क्यों?
वो इसलिए कि विवाह का दिन निकट आने पर सरस्वती चंद्र को इस तरह संसार को त्याग कर नहीं जाना चाहिए था।
किंतु उन्हें इतना तो सोचना था कि कुमुद सुंदरी पर अनुचित लांछन लगाने के कारण ही सरस्वती चंद्र ने इतना बड़ा कदम उठाया।
पुत्री का पिता होने का कष्ट तुम क्या जानो चंद्रकांत।
जी।
समाज में दस तरह की बातें होती हैं।
हाँ।
अपमान का खूंट पीना पड़ता है।
देखा जाए तो थोड़ा बहुत दोष विद्या चतुर जी का भी है।
वो कैसे चंद्रकांत?
उन्हें धैर्य रखना चाहिए था। उतावली में उन्होंने कुमुद सुंदरी का दूसरी जगह विवाह कर दिया। अगर वो इंतजार करते तो उन्हें सरस्वती चंद्र दामाद के रूप में मिल जाता। सरस्वती चंद्र अभी स्वर्ण नगरी में है, मैं उसे वापस लेकर आऊंगा।
मुझे लगता है चंद्रकांत कि शायद कुमुद सुंदरी के भाग्य में सरस्वती चंद्र था ही नहीं।
मन को सांत्वना देने के लिए भाग्य का सहारा लिया जा सकता है।
चंद्रकांत, सारी परिस्थितियों को देखते हुए सरस्वती चंद्र द्वारा उठाया गया कदम पूरी तरह से गलत भी नहीं कहा जा सकता।
जी, इसका मतलब आपके विचार में सरस्वती चंद्र का उतना दोष नहीं है जितना कि विद्या चतुर जी ने समझ लिया था।
हाँ चंद्रकांत, और सच तो यह है कि कुमुद सुंदरी गुमान जैसी औरत के साथ कभी सुखी नहीं रह सकती थी।
हाँ,
गुमान को तो अपनी मनमर्जी का आदमी चाहिए था।
आपकी बातें सुनकर मेरे मन को बड़ी शांति मिली है।
सरस्वती चंद्र की भावना को मैं समझ सकता हूं।
जी।
उसे उसे अपने पिता के बोल बुरे तो लग ही गए थे। वो उस समय था भी तो कोमल फूल, वो ऐसी बातें कैसे सह सकता था?
जी, आपने सरस्वती चंद्र की स्थिति का एकदम सही आकलन किया है।
सो तो ठीक है, इस बात से तो तुम भी इनकार नहीं करोगे कि सरस्वती चंद्र का रोग तो पहचान में आ गया था, किंतु औषधि देनी नहीं आई थी उसे।
जी, आपकी गूढ़ बात का मैं अर्थ नहीं समझ सका, कृपया स्पष्ट कहें।
उसकी नासमझी ये है कि उसने परिवार छोड़कर वनवास लिया।
हम्म,
लक्ष्मी नंदन से अलग रहने में उसे कोई बाधा नहीं थी, वैसे चंद्रकांत, हमारी संयुक्त परिवार प्रथा बुरी नहीं है, लेकिन तभी तक जब तक कि सबकी आँखों में एक दूसरे के प्रति स्नेह हो, आपस में मेल रहे।
हाँ जी। जी। मैं आपके विचार का सम्मान करता हूँ, लेकिन लेकिन सरस्वती चंद्र के निजी विचार में ऐसा करने से उसके पिता की जग हसाई होती। वो अपने पिता को सपने में भी दुख नहीं देना चाहता। तभी तो तभी तो उसने यह अप्रिय कदम उठाया।
मैं तो उसे मूर्ख ही कहूँगा। क्या क्या उसके इस निर्णय से उसका पिता दुखी ना होगा? अरे ये दुख ही तो है जिस वजह से तुम सरस्वती चंद्र को खोजने निकले हो।
अपने पिता के इस कष्ट से सरस्वती चंद्र अभी अवगत नहीं है। जब उसे पता चलेगा तो तो वो वापस लौट आएगा।
चंद्रकांत, ऐसा होने पर सबसे अधिक प्रसन्नता मुझे होगी।
आपके परिवार से उसका संबंध तो अभी हुआ नहीं, फिर भी आपको प्रसन्नता होगी। आश्चर्य है।
इसमें आश्चर्य कैसा? कुमुद सुंदरी ना सही, उसकी छोटी बहन कुसुम सुंदरी तो है।
हम्म। हाँ।
मैं कुसुम का संबंध सरस्वती चंद्र से करना चाहता हूँ।
सच?
हाँ।
ये ये मैंने क्या किया? उन्हें जाने के लिए कहने का मुझे क्या अधिकार है? एक समय था जब मैं उन्हें बहुत चाहती थी, अब भी उन्हें देखकर मेरा मन प्रसन्न हो उठता है। नहीं नहीं, ऐसा सोचना भी अब मेरे लिए पाप है, किंतु उन्हें जाने के लिए कहने का ये ये उचित अवसर नहीं था। हे भगवान, मैं मैं ये क्या अनर्थ कर बैठी, क्या अनर्थ कर बैठी मैं, क्या कर बैठी।
भाभी, भाभी, क्या बात है भाभी? तुम रो क्यों रही हो भाभी? भाभी बोलो, किसी ने कुछ कहा क्या?
नहीं अलख, नहीं मेरी बहन, मुझे इस घर में आप लोगों से जो स्नेह मिला है वो मेरे लिए दुर्लभ है।
भाभी, भाभी, भाभी फिर क्यों रो रही हो?
बस माँ बाप की याद आ जाने से मेरी इन आँखों ने आंसुओं से ऐसे ही नाता जोड़ लिया।
नहीं भाभी, नहीं, तुम्हारे इस तरह रोने का कारण इतना सा नहीं हो सकता।
सच तो ये है अलख कि इस समय मैं जो दुख भोग रही हूँ उसका दूर दूर तक कोई छोर दिखाई नहीं पड़ रहा है।
हाँ,
मैं मैं खुद नहीं सोच पा रही हूँ कि मेरा भाग्य मुझसे क्यों रूठा हुआ है।
मुझे बताओ भाभी, मुझे बताओ। मुझे विश्वास है कि मैं तुम्हारा दुख दूर कर सकूंगी।
मेरा दुर्भाग्य यही है अलक कि जिसे मैंने मन से अपना मान लिया था वो वो मेरा ना हो सका।
हाँ भाभी,
मेरे पिता ने मेरे शरीर को विवाह की वेदी पर दान कर दिया। उसने भी मेरी भावनाओं के साथ छल किया।
ये तुम क्या कह रही हो भाभी? भैया के साथ विवाह होने से पहले ही तुम किसी को अपना मान चुकी थी? ये ये सच है भाभी?
हाँ अलक, ये सच है। अलक, मैंने तो उसे भूल भी जाना चाहा, मगर वो यहाँ भी मेरे सामने आ खड़ा हुआ। मगर हाय रे किस्मत, मेरा अपना सुहाग भी मेरा नहीं हो सका।
नहीं
हाय मेरा दुर्भाग्य।
नहीं भाभी, नहीं भाभी, शांत हो जाओ भाभी, शांत हो जाओ। देखो शांत हो, मुझे विस्तार से बताओ, मैं सब कुछ जानना चाहती हूँ भाभी। चुप हो जाओ, चुप हो जाओ।
रहने दो अलक, रहने दो।
नहीं नहीं, चुप हो जाओ।
सब कुछ जान लेने के बाद आपका अपने भैया से स्नेह कम हो जाएगा। ऐसा सच जो वैमनस्य को बढ़ावा दे, ना जानना ही अच्छा है।
नहीं नहीं भाभी, जिसने मेरी फूल सी भाभी को दुख दिया, भाभी मैं उसके विषय में सब कुछ जान लेना चाहती हूँ, सब कुछ भाभी। हाँ बताओ तुम।
अलक, तुम तुम जिद कर रही हो तो तो सुनो,
हाँ हाँ बताओ।
तुम्हारे भैया का पद्मा और कृष्ण कलिका के साथ अवैध संबंध है।
क्या?
हाँ अलक, ये सच है।
नहीं
मैंने स्वयं अपनी आंखों से उन्हें कृष्ण कलिका के साथ प्रेमालाप करते देखा है।
भाभी, लेकिन तुम चुप क्यों रही? किसी से कुछ कहा क्यों नहीं तुमने? हाँ
पति कैसा भी हो, पतिव्रत धर्म में पति की निंदा करना अधर्म है। मैं मैं इस अधर्म का कलंक लेकर नहीं जीना चाहती थी, नहीं जीना चाहती थी मैं, नहीं जीना चाहती थी।
भाभी, इतना सब सह सकने का कलेजा तुम्हारे पास ही है, फिर भी भैया को उनके किए की सजा तो मिलनी ही चाहिए। अच्छा भाभी, ये बताओ कि वो कौन है जिसे तुम मन से वरण कर चुकी थी?
अलग इस अध्याय पर यहीं विराम लगा दें।
हाँ।
देखो, वो मेरा बीता हुआ कल है। अब, अब इस विषय में सोचने से कोई लाभ नहीं है।
भाभी देखो, आज तुम सिसक सिसक कर जीने पर विवश हुई, किंतु अब मैं आपको और अधिक नहीं सिसकने दूंगी।
अलग, ये तो अपना अपना भाग्य है।
हाँ,
विधाता ने जो लिख दिया अब उसे बदला नहीं जा सकता।
लेकिन भाभी, सब दिन एक से नहीं रहते।
क्या पता।
नहीं भाभी, ऐसा मत कहो, ऐसा बिल्कुल भी मत कहो भाभी। देखो, विधाता इतना भी निष्ठुर नहीं है कि पुरुषों के दोषों की सजा स्त्रियों को दे। तो मुझे अपने प्रेमी का नाम तो बताओ। हाँ हाँ बताओ।
सरस्वती चंद्र है उनका नाम।
हाँ, क्या वही जिनके विषय में समाचार पत्रों में छपा था कि वो अपने पिता का व्यापार और संपत्ति त्याग कर संसार से विरक्त हो गए हैं?
हाँ अलग, वही बनना चाहते थे मेरे अधिकारी।
लेकिन तुमने तो अभी कहा था कि वो यहां भी तुम्हारे सामने आए थे। मैंने तो उन्हें देखा नहीं।
तुमने उन्हें देखा भी था और एक बार तुम्हारा मन भी उनके लिए चंचल हो उठा था, किंतु मेरे समझाने पर तुमने स्वयं को पतन की खाई में गिरने से संभाल लिया था।
क्या नवीन चंद्र? भाभी, क्या तुम नवीन चंद्र की बात कर रही हो?
हाँ अलग, नवीन चंद्र ही सरस्वती चंद्र हैं।
अब मैं समझी। कल सुबह ही मैं उनसे बात करूंगी और उनसे तुम्हें अपनाने की विनती करूंगी भाभी।
क्या?
हाँ हाँ भाभी।
माँ जी, मेरे पियर से छोटी बहन कुसुम सुंदरी का पत्र आया है।
हम्म।
आप सभी को प्रणाम लिखा है।
अच्छा अच्छा, और क्या लिखा है?
माँ, पिताजी और परिवार के दूसरे सदस्य लीलापुर के भद्रेश्वर महादेव मंदिर में दर्शनों के लिए जा रहे हैं।
पिछले जन्म में उन्होंने जरूर पुण्य किए होंगे जो उन्हें भद्रेश्वर महादेव जाने का सुअवसर मिला। अच्छा बेटी, तुम्हें नहीं बुलाया?
बुलाया है माँ जी। दो दिन के लिए सभी लोग मनोहरपुरी में रुकेंगे, वहीं पर मुझे जाना होगा।
किस दिन जाने की इच्छा है तुम्हारी?
माँ जी, मैं परसों जाना चाहती हूँ। अगर आप लोगों की अनुमति मिल जाए तो।
तू चिंता मत कर बहू, मैं तेरे जाने का सब प्रबंध करवा दूंगी।
सच?
<laughs>
<laughs>
देखा बहना, देखिए अपने भाई धूर्तलाल की धूर्तता है। जीजा जी का सारा व्यापार, सारी धन संपदा मेरी मुट्ठी में है। <laughs>
हाँ भैया, तुम्हारी धूर्तता का कोई जवाब नहीं, किंतु क्या तुम ठीक कर रहे हो?
है? ये तुझे क्या हुआ गुमान? अचानक तू इतना बदल कैसे गई? अरे कल तक तो तू मरे ही जा रही थी इस धन संपत्ति के लिए, हैं? बस तू देखती जा बहना, मेरी आखिरी चाल हमेशा हमेशा के लिए इस चल अचल संपत्ति का मालिक बना देगी हमें। <laughs> हाँ।
अच्छा, तो अब तुम क्या करना चाहते हो भैया?
अरे मेरी प्यारी बहना, मैंने डॉक्टरों से बात कर ली है।
हम्म।
जीजा जी तो वैसे ही सरस्वती चंद्र के पीछे पगलाए हुए हैं। कुछ ले देकर डॉक्टर से जीजा जी के लिए पागल होने का प्रमाण पत्र हासिल करना कोई मुश्किल काम नहीं है। बस जीजा जी होंगे पागल खाने में और सारी धन संपत्ति पर होगा हमारा राज। <laughs> क्यों बहना, लाया हूं ना दूर की कौड़ी है?
नहीं भैया, हमारा राज नहीं, बल्कि सिर्फ तुम्हारा राज होगा।
<laughs>
तुमने अपनी धूर्तता के जाल में अपनी सगी बहन और भांजे को भी फंसा लिया है।
ये तुम क्या कह रही हो बहना? क्या तुम्हारी मती मारी गई है?
हाँ, मती मारी गई थी भैया, लेकिन अब ठिकाने पर आ गई है।
हैं?
मैं तुम्हें तुम्हारे इरादे में कभी कामयाब नहीं होने दूंगी।
होश में आ बहना, होश में आ। ये तू क्या अनाप शनाप बक रही है?
अगर होश में नहीं होती तो मुझे तुम्हारे गहरे षड्यंत्र का आभास कैसे होता?
हैं?
मैं सब जानती हूँ भैया, तुमने लालच दिखाकर सभी नौकरों और मिल मजदूरों को अपने पक्ष में कर लिया है।
अब
बोलो, क्या ये सही नहीं है? बोलो।
अरे तो मैंने कब इससे इनकार किया है, पर ये सब मैं तुम्हारे लिए ही तो कर रहा हूं बहना।
बिल्कुल नहीं, मेरे लिए नहीं भैया, मेरी आड़ में अपने लिए कर रहे हो।
क्यों, क्या मिल से होने वाली आमदनी का हिस्सा मैं तुझे नहीं देता रहा?
जरूर देते रहे हो, मगर कितना?
फिर
जितना मुझे दिया उससे बीस गुना तो अपने नाम करते रहे हो।
अरे मेहनत भी तो मैं ही करता हूं। अगर मैं ना होता तो मिल और बंगले आदि कब के नीलाम हो चुके होते। क्या तू इतना भी नहीं समझ पा रही?
समझ रही हूं भैया, सब समझ रही हूं। अगर तुम नहीं होते तो इस परिवार पर इतना बड़ा संकट ही क्यों आता? तुम्हारे कहने में आकर ही मैं अपने पति से सरस्वती चंद्र के खिलाफ विश्वमन करती रही, नहीं तो मेरा सरस्वती चंद्र तो कलयुग का श्रवण कुमार है।
हैं?
ओह, मुझसे कितनी बड़ी भूल हुई जो समय रहते तुम्हारे षड्यंत्र को नहीं समझ सकी मैं।
<laughs> वाह बहना वाह, माँ जाया भाई अचानक आज तेरे लिए इतना पराया हो गया है, अपना दुश्मन नजर आने लगा तुझे। लेकिन इतना ध्यान रखना बहना, धूर्त लाल नाम है मेरा, धूर्त लाल, समझी कुछ? देख देख तेरी भलाई इसी में है कि पहले की तरह साथ दे मेरा, नहीं तो
नहीं तो क्या? बता बता क्या कर लेगा मेरा?
अरे जीजा जी के साथ साथ अब मुझे तेरा भी इलाज सोचना पड़ेगा।
बस भैया, बहुत बोल चुके तुम, अपनी जबान पर लगाम दो, नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। हाँ बताए देती हूँ, फिर ना कहना।
अरे वाह बहना वाह, चींटी के भी पर निकल आए। पर शायद तू ये भूल रही है कि पर निकलना चींटी के अंत समय की निशानी है। अब भी समय, संभल जा।
मैं तो संभल गई हूँ भैया, अब संभलने का वक्त तेरा है। आगे से तूने एक रुपए का भी हेर फेर किया तो अपनी स्थिति के लिए स्वयं ही जिम्मेदार होगा। अच्छा तो यही होगा कि तू इस घर को सदा सदा के लिए छोड़कर चला जा।
अरे चला जाऊंगा बहना, चला जाऊंगा। मैं तेरी ये इच्छा जरूर पूरी करूंगा, मगर सारा माल समेटने के बाद।
मेरे जीते जी तू ऐसा नहीं कर सकता, समझा?
हाँ,
ऐसा करने से पहले तुझे मेरी लाश पर से गुजरना होगा।
लाश पर से। हम्म, अगर तू ऐसा चाहती है तो ऐसा ही सही। वैसे भी तू मेरा क्या बिगाड़ सकती है, हैं?
मैं अपने पति पर तेरी सारी हकीकत खोल दूंगी, ये भी कि उनके साथ मेरी शादी भी षड्यंत्र का हिस्सा थी।
क्या बहना?
सब कुछ साफ साफ बताते हुए उनसे क्षमा मांग लूंगी और अपने अपराध का दंड भी। तब तेरा क्या हश्र होगा भैया, कभी सोचा है इस विषय में?
नहीं बहना नहीं, तू ऐसा कभी नहीं कर सकती और मैं तुझे ऐसा करने भी नहीं दूंगा। तू मेरे अरमानों का गला घोटे और मैं चुपचाप खड़ा देखता रहूं? ना ना बहना ना, मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, हरगिज़ नहीं।
तो क्या करेगा? मेरी जान लेगा?
हाँ हाँ, मैं लूंगा तेरी जान, मैं लूंगा तेरी जान।
क्या भैया?
हाँ।
कृष्ण कलिका, कृष्ण कलिका, कृष्ण कलिका,
क्या बात है? आप इतने घबराए हुए क्यों हैं?
गजब हो गया कृष्ण कलिका, पिताजी को हमारे संबंध में सब कुछ पता चल गया।
हाँ, क्या?
मुझे तो चिंता हो रही है, अब जाने क्या होगा।
अब ले,
उन्होंने उन्होंने मुझे अपने पास भी बुलाया है।
लेकिन उन्हें ये सब कैसे पता लगा?
कुमुद ने अलग से कहा और अलग ने तुम्हारे पति से।
हाँ,
तुम्हारा पति लाल पीला होते हुए पिताजी के पास जा पहुंचा और सब हाल कह सुनाया।
ये तो बहुत बुरा हुआ। मेरा पति मुझे नहीं छोड़ेगा।
मुझे तो अपनी चिंता हो रही है, पिताजी को क्या जवाब दूंगा। तुम्हें बचने का कोई रास्ता सुझाओ कृष्ण कलिका।
वो देखो, घबराने से कुछ नहीं होगा। मुझे सोचने दो, तभी कोई रास्ता निकल सकता है।
सोचो कृष्ण कलिका, सोचो, मगर जल्दी।
हाँ
अगर कोई उपाय नहीं निकला तो मैं लोक निंदा से डरकर आत्महत्या कर लूँगा।
हाँ, सोचती हूँ सोचती हूँ वो हाँ हाँ ये ठीक रहेगा।
सोचो, क्या सोचा कृष्ण कलिका, जल्दी से बताओ।
देखो, स्वयं को बचाने के लिए हमें कुमुद को फंसाना होगा।
क्या?
हाँ, देखो, चौंकने की ज़रूरत नहीं है। मैंने स्वयं कुमुद को नवीन चंद्र से एकांत में बातें करते हुए देखा है। तुम अपने पिताजी से कह दो कि कुमुद ने खुद को चरित्रवान बताने के लिए हम दोनों पर झूठा आरोप लगाया है और, और ऐसे ही मैं अपने पति से कह दूंगी।
तुम्हारा पति तो मान भी लेगा कृष्ण कलिका, किंतु किंतु पिताजी तो प्रमाण मांगेंगे ना।
हाँ, तो तो प्रमाण के लिए ये ये पत्र उन्हें दिखा देना। हाँ, ये पत्र तुम्हारी और कुमुद की शादी होने से पहले का है।
हाँ हाँ। अच्छा,
कहना कि दोनों का संबंध शादी से भी पहले का है। इस तरह तुम कुमुद से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पालोगे।
सच?
हाँ, सच।
अभी आप सुन रहे थे गुजराती साहित्य के प्रसिद्ध साहित्यकार गोवर्धन राम त्रिपाठी की प्रसिद्ध पुस्तक सरस्वती चंद्र पर आधारित रेडियो धारावाहिक सरस्वती चंद्र की आठवीं कड़ी। निर्देशिका थीं Seema Sharda, रेडियो रूपांतरकार Sudhanshu Gupta, ध्वनि मुद्रण Jaswant Singh. भाग लेने वाले कलाकार थे Kedarnath, Rajesh Kamboj, V P Kalra, Manoj Bhatnagar, Dinesh Verma, Lalit, Lokesh, Neeraj Sharma, Amitabh Verma, Tahseem, Rajneesh Kumar Sharma, Manju Maini, Geeta Verma, Sarita Bhatia, Sadiya, Deepa Roy और Harsh Bala.